नमस्कार, TPV News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अखिल जांगिड़। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करबे को आतुर। मतलब विद्या का ज्ञान इतना कि सभी ग्रंथों, सभी वेदों का ज्ञान उनके अंदर समाहित है। और प्रभु श्री राम के सबसे बड़े भक्त कि उनकी आज्ञा का पालन हमेशा करते थे, चाहे वह कितनी भी जटिल परिस्थिति हो। ऐसे हैं महाबली महावीर हनुमान। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन हनुमान जयंती मनाई जाती है। हनुमान जी को भगवान शिव का ग्यारहवां अवतार माना गया है। इस दिन भगवान शिव ने हनुमान जी के रूप में जन्म लिया था। कलयुग में हनुमान जी ही एक ऐसे देवता हैं जो धरती पर विद्यमान है। इस दिन विधि विधान के साथ हनुमान जी की पूजा अर्चना और उपासना की जाती है। इस दिन हनुमान मंदिर को फूलों और मालाओं से सजाया जाता है। वहीं कुछ लोग इस दिन उपवास भी रखते हैं। हनुमान जी ने अपना जीवन श्री राम को समर्पित किया है। वे हर पल श्री राम की भक्ति में लीन रहते हैं। हनुमान जी ने श्री राम की मित्रता सुग्रीव से कराई, लंका में सीता का पता लगाया, लंका दहन किया, संजीवनी बूटी लाकर लक्ष्मण के प्राण बचाए। हनुमान जी के इन कामों की वजह से श्री राम खुद को हनुमान जी का ऋणी मानते हैं। हनुमान जी अष्ट चिरंजीवियों में से एक हैं, यानी वे हमेशा जीवित रहेंगे। महावीर हनुमान ने अपने जीवन में आदर्शों से कभी समझौता नहीं किया। लंका में रावण के उपवन में हनुमान जी और मेघनाथ के मध्य हुए युद्ध में मेघनाथ ने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया। हनुमान जी चाहते तो वे इसका तोड़ निकाल सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि वे उसका महत्व कम नहीं करना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने ब्रह्मास्त्र का तीव्र आघात सह लिया। हनुमान जी के जीवन से हम शक्ति और सामर्थ्य के अवसर के अनुकूल उचित प्रदर्शन का गुण सीख सकते हैं। तुलसीदास जी ने लिखा है कि सूक्ष्म रूप धरि सिंहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा। अर्थात हनुमान जी का चरित्र ऐसा था कि सीता के सामने उन्होंने खुद को लघु यानी कि सूक्ष्म रूप में रखा, क्योंकि यहां वह पुत्र की भूमिका में थे, लेकिन संहारक के रूप में वे राक्षसों के लिए काल बन गए।